वेल्कम यूव आल एट मैं यूटुब चैनल तनाट सिंग एकडमी माईसर पॉडणिमा मैं अबको इनफर्मिशन दने वाली हूँ डिस्टिक्ट हेल्थ और फैमिली वेलफेर सुसाइटी के तरफ से रिलीच हुई रिकूट्मेंट नोटिफिकेशन के बारे में यहां पर य स्टाफ नर्ट नर्स के लिए टोटल नंबर पोशी yell कक्रनि जीडि केलिए को क्या ृप्लाई करने के सारे इन फॉर्मिशन ऐपको मिलने वाले है यहां ग Donnaय को देखें यापर जिस से आमने बताया है नॉटिफिकेशन से लाहु से तर एक courts तरफ न से जिसमें हैं पर स्टाफ नर्स के लिए टूटल अरह पोस्ट के वात करें तो यहां पर total 18 पेलीज रिलीज के गाई हैं अथारा पोस्ट रिलीज किये के अगर इडिगरी वाड कीजा है जनरल काट्रेगरी के लिए सेवन पोश्ट असी कैटेगरी के लिए 3 पोस्ट, बैकवर्ड क्लास A कैटेगरी के लिए 2 पोस्ट, बैकवर्ड क्लास B कैटेगरी के लिए 2 पोस्ट, इसके लब एकोनोमिकली बैकवर्ड परसन इन जेनरल काश्ट कैटेगरी के लिए 2 पोस्ट है, एक सर्विसमेन कैटेगरी के लिए हम पर टू पोस्ट रिलीज के गया है मिन्स टोटल में लाकर हम पर 18 पोस्ट रिलीज के गया है जिसमें जो भी सेलेक्टेट कैंडिडेट होंगे उनको यहां पर अलग-अलग यूनिट में पोस्ट किया जाएगा रिकूट किया जाएगा है पर पिडियाट्रिक एच ड्यू के लाप अलग यहां पर यू पर वूस्ट रिलीज के गया है उटीन लेज कितते हैं जिसमें छिफाल और अब करें तो अगर अपने जी आनम किया है या फिर ब्-सी नर्सिंग किया है तर आफका रजिस्ट्रेशन है याप हर॥ अक्ड़ पर रड़िश्त्रेशट्र Celaषन से त काउंसिल से इसके इलाबा आपका मैट्रिकुलेशन तक हिंदिया संस्क्रिट सब्जेक्ट होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं यहां पर एज लिमिट की बात करें तो यहां पर 42 तक के कंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं आपर मैक्सिम एज लिमिट 42 रखा गया है मंतली रमुनरेशन की बात करें तो सेलरी आज पर आपका मंतली रमुनरेशन जो मिलेगा 13500 रुपीच पर मंत मिलेगा इसके लबाब अप्लस आपको मेडिकल अलांस भी दिये जाएंगे इसके लबाब यहां पर important instructions दिये हुए हैं इसको आपको अच्छी से पढ़ना इसके बाद ही आपको अप्लाई करना है अपर कोई भी टीए या डीए आपको नहीं दिया जाएगा रिटें टेस्ट या फिर इंटर्व्यू के लिए इसके लबाब जो भी आप अप्लाई करे जाएगा इंटर्व्यू के लिए या फिजो भी process होगा उसके लिए यहां पर सुरू सुरू में रिटें टेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट फिर प्रोफिसेंसी टेस्ट जो होगा उसमें आपका IQ चेक किया जाएगा जो भी information है about concerned subject चेक किया जाएगा उसके बाद उसमें 40% marks अ आपको सॉर्ट लिष्ट किया जाएगा और जो भी इंटर्व्यू का process होगा उसके लिए आपको call किया जाएगा यहां पर candidate को website को regularly visit करते रहना है further information के लिए और interview date के लिए या फिर written exam जो भी होगा उसके लिए आपको website को regularly check करते रहना है क्योंकि जो भी information मिलेगी वो website के थ document qualification का जो भी है आपका basic और additional complete original documents लाने रहेंगे और detail mark seat सभी यह का लाना रहेगा इसके लबाव वैले registration certificate, experience certificate, car certificate और resistance proof के तौर पे इसमें से दो रहेगा जिसमें से राशन कार्ड हो सकता है, अधार कार्ड, वोटर कार्ड, पास्पोर्ट, रेजिडेंस सार्टिफिकेट, इ interview के time पर आपको यह सारा document लेकर present होने रहेंगे, यहां पर जो भी candidate है उनको जो भी आप apply करेंगे उसमें application form के साथ जो भी document attach करेंगे उसमें page number आपका लिखा होना चाहिए, page number आपको आपको mark करना है at the right side of the corner, सभी page की right side of the corner में top पे right side, सबसे उपर right side corner में आपको page number अंकि सब्सक्राइब करना है, तो जो भी pages रहेंगे, सभी application form का यहां पर नंबर अंकित होना चाहिए, तो application form के साथ आप जो भी document attach कर रहे हैं, उस पर भी आपको page number right side of the corner, top of the page पे आपको अंकित करना रहेगा, इसके लावा आपको सभी application form के सभी pages पे आपको sign करना रहेगा, किस बैसरा से apply करना है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले website पर जाना है, website से आपको जो भी application form है, उसको download करना है, download करने के बाद उसको अच्छे से आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद यहां पर अच्छे से feel up करने के बाद जो भी आपका document है, जिसमें document आपको attach करने है, document चाहिए से तो चाहिए इसके लबा protect ढ़र उप्रकाइट के तौर पर एब ले सकते हैं इसके एलबाद दो कलर लेटेश्ट पाइसपोर्ट से फोटोग्राफ होना चाहिए यह सारे डॉक्मेंट आपको अप्रिकेसिन फॉर्म के साथ अटेच करने हैं और यहां पर लाश्ट जो अप्लाई करने का सिस्टीन थब जुलाई 2021 है कि ऐसे पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है को यहां पर पोस्ट करना है यहां पर जो भी अड्रेस दिया हुए उस एड्र application form का format है वो यहां पर website के माध्यम से मिल जाएगी और यहां पर लिस्ट जो भी eligible candidate का होगा screening test और रेटेश्ट प्रोफिसेंसी test के लिए वो upload किया जाएगा इसी website के माध्यम से तो website का आपको रेगुलर्ली विजिट करते रहना है इसके लब यहां पर जो भी यह पोस्ट रिलीज किया गया है जिसमें जो भी सेलेक्टेट कैंडिडेट होंगे उनको 31st of March 2002 तक के लिए इंगेज किया जाएगा जो जो भी इंट्रेस्टेट कैंडिडेट है वो यहां पर अप्लाई कर सकते हैं डिटेर इंफर्मिसान आपको website के माध्यम से भी मिल जाएगी और यहां पर website का link आपको description box में मिल जाएगा अधर के लिए आप टेलीग्राम चैनल जोइन कर सकते हैं वीडियो अच्छे लगा हो तो लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करें इस चैनल को इसके लावा बेल आइकन प्रिस कीजिए ताक आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें वीडियो